Hello, welcome to Enlivening India. Today we discuss a very important topic of General Studies, National Park of India Part six. दोस्तों, आज हम हमारा पहला नेशनल पार्क डिस्कस करेंगे जिसे का नाम है काजीरंगा नेशनल पार्क, जो कि असम में सिचुएटेड है। नाइनटीन सेवेंटी फोर में इसे स्थापित किया गया था। दोस्तों, काजीरंगा नेशनल पार्क जो है ये गोलाघाट और नगांव डिस्ट्रिक्ट ऑफ असम में सिचुएटेड है। दोस्तों, ये two third of world great one horn rhinoceros की पॉपुलेशन, जो वर्ल्ड के राइनोज हैं उनका टू थर्ड इस पार्क में पाए जाते हैं और ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। दोस्तों, काजीरंगा नेशनल पार्क जो है ये प्रोटेक्टेड एरिया है और इसका वो डिक्लेयर किया गया था दो हज़ार छह में टाइगर रिजर्व के तौर पे, और ये एक बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट भी है जो कि ईस्टर्न हिमालयन बेल्ट में लाई करता है। दो आप ये देख सकते हैं one horn rhinoceros of Kaziranga national park. दोस्तों, फ्लोरा की बात की जाए काजीरंगा नेशनल पार्क की, तो यहाँ पे आपको चार मेन टाइप के वेजिटेशन देखने को मिलेंगे। पहला है एलुवियल इनंडेटेड ग्रासलैंड, दूसरा एलुवियल सवाना वुडलैंड्स, तीसरा tropical moist mixed deciduous forest और चौथा ट्रॉपिकल सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट। तो आप ये देख सकते हैं इस टाइप का ग्रासलैंड कुछ काजीरंगा नेशनल पार्क में आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों, अगर फौना की बात की जाए तो यहाँ पे पैंतीस मैमेलियन स्पीशीज़ पाई जाती हैं, जिसमें से पंद्रह जो हैं ये आई U C N के अकॉर्डिंग थ्रेटेंड बताई गई हैं, इन्हें रेड लिस्ट में शामिल किया गया है। तो दोस्तों, जो ये पार्क है यहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा population greater one horn rhinoceros, wild Asiatic water buffalo और ईस्टर्न स्वैम्प डियर की देखने को मिलेगी काजीरंगा नेशनल पार्क में। और दोस्तों, ला, ला, बड़े जानवरों में हर्बीवोर्स में आपको एलिफेंट, गौर, सांबर्स देखने को मिलेंगे और स्मॉल हर्बीवोर में आपको देखने को मिलेगा वाइल्ड बोर, हॉग डियर। तो आप ये देख सकते हैं काजीरंगा नेशनल पार्क में आपको hog deer, golden langur, Indian blue roller, one horn rhinoceros देखने को मिलेगा, रोज रिंग पराकीट। दोस्तों, हमारा नेक्स्ट नेशनल पार्क है कालेसर नेशनल पार्क। दोस्तों, ये हरियाणा में सिचुएटेड है और इसे दो हज़ार तीन में नेशनल पार्क के तौर पे स्थापित किया गया था। दोस्तों, कालेसर नेशनल पार्क एक प्रोटेक्टेड एरिया है जो यमुनानगर डिस्ट्रिक्ट ऑफ हरियाणा में लाई करता है और एक सौ पचास किलोमीटर दूर है चंडीगढ़ से। दोस्तों, ये फेमस है लेपर्ड और बर्ड वॉचिंग के लिए और यहाँ पे आपको बेसिकली रेड जंगल फाउल के लिए बहुत ही फेमस है। तो ये आप देख सकते हैं लेपर्ड जो इस पार्क में पाया जाता है।
दोस्तों फौना की बात की जाए कालेसर नेशनल पार्क की तो आपको यहाँ पे leopard cat, rusty spotted cat, Asiatic elephant, cheetal, nilgai, Indian crested porcupine, small Indian civet, common palm civet, grey langur, rhesus macaque and Indian grey mongoose and wild pig and Indian hare देखने को मिलेगा। तो आप ये देख सकते हैं इंडियन हेयर जो इस नेशनल कालेसर नेशनल पार्क में पाया जाता है। दूसरा ये है इंडियन क्रेस्टेड पॉर्क्यूपाइन जो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। Indian grey mongoose, Indian leopard at Kalesar and elephants at Kalesar. हमारा नेक्स्ट नेशनल पार्क है कांगेर घाटी नेशनल पार्क जो कि छत्तीसगढ़ स्टेट में लाई करता है और ये नाइनटीन एटी टू में से नेशनल पार्क का दर्जा स्थापित हुआ दिया गया था। दोस्तों कांगेर घाटी नेशनल पार्क को कांगेर वैली नेशनल पार्क भी कहा जाता है और इसे नाइनटीन एटी टू में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नेशनल पार्क डिक्लेयर किया था। दोस्तों कांगेर वैली नेशनल पार्क जो है ये जगदलपुर बस्तर रीजन के पास लाई करता है और ये काफ़ी फेमस है। इसके densest densest and beautiful national park है और इसकी बायोडाइवर्सिटी और पिक्चर्सक्यू लैंडस्केप बहुत ही विविड है और काफ़ी झरनों से ये घिरा हुआ है। और दोस्तों ये बेसिकली फेमस है बस्तर हिल मैना के लिए जो कि छत्तीसगढ़ का स्टेट बर्ड भी है। तो आप ये देख सकते हैं entrance of Kanger valley national park. दोस्तों फ्लोरा और फौना की बात की जाए तो यहाँ पे फ्लोरा में आपको मिक्स्ड मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट पाए जाते हैं जिसमें साल, टीक और बैम्बू ट्रीज ज़्यादा देखने को मिलेंगी। फौना की बात की जाए तो दोस्तों फौना में आपको tigers, leopards, mouse deer, wild cat, chital, sambar, barking deer, jackals, langur, rhesus macaque, sloth bear, flying squirrel, wild boar, striped hyena, rabbits, pythons, cobra, crocodile और मॉनिटर लिजर्ड्स एंड स्नेक्स देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों जो ये कांगेर वैली नेशनल पार्क है ये फेमस है कौतुमसर केव्स की वजह से। दोस्तों ये काफ़ी एंशिएंट केव्स हैं जो छत्तीसगढ़ जगदलपुर के पास इस कांगेर वैली नेशनल पार्क के पास पाई जाती हैं। दोस्तों ये तीरथगढ़ फॉल है जो कि ये जगदलपुर बस्तर रीजन में लाई करता है। हमारा नेक्स्ट नेशनल पार्क है केबुल लैमजाओ नेशनल पार्क जो कि मणिपुर में लोकेटेड है और इसे नाइनटीन सेवेंटी सेवन में नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया था। दोस्तों केबुल लैमजाओ नेशनल पार्क जो है वो वर्ल्ड का ओनली फ्लोटिंग नेशनल पार्क है पूरे वर्ल्ड में, और ये बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट में लाई करता है मणिपुर के, और ये चालीस स्क्वायर किलोमीटर पे फैला हुआ है और इंटीग्रल पार्ट है लोकतक लेक का। दोस्तों यहाँ पे जो फ्लोटिंग डिकम्पोज्ड प्लांट मटेरियल पाए जाते हैं उसको हम फुमडीज कहते हैं, और ये बहुत ही एक एंडेंजर्ड स्पीशी पाई जाती है इस नेशनल पार्क में, जिसे ब्रो एंटलर्ड डियर या सेंगाई कहता कहा जाता है या डांसिंग डियर भी इसे कहते हैं। इसको आई you C N ने एंडेंजर्ड स्पीशी में रेड लिस्ट किया है। और दोस्तों ये एक सैंक्चुरी हुआ करती थी केबुल लैमजाओ, नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में इसे सैंक्चुरी डिक्लेयर किया था। तो आप ये देख सकते हैं ब्रो एंटलर्ड डियर या सेंगाई। दोस्तों flora and fauna of Keibul Lamjao national park की अगर हम बात की जाए तो यहाँ पे आपको काफ़ी मॉइस्ट सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट देखने को मिलेगा, जो कि एक्वेटिक वेटलैंड और टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम से घिरा हुआ है। मैमल्स में आपको hog deer, wild boar, Indian large Indian civet, common otter fox, jungle cat, golden cat, bay bamboo rat, musk shrew, common shrew और फ्लाइंग फॉक्स और सांबर देखने को मिलेगा। तो आप ये देख सकते हैं ब्लू क्रेस्टेड लिजर्ड जो कि यहाँ पे आपको पाई जाती है। ब्रो एंटलर्ड डियर और सेंगाई, ये आप ये काफ़ी एंडेंजर्ड स्पीशीज़ है, विलुप्त होने की कगार पे है ये स्पीशी जो आपको इस नेशनल पार्क में देखने को मिलेगी। Asian rock python, golden cat. दोस्तों हमारा नेक्स्ट नेशनल पार्क है क्योलाडियो नेशनल पार्क। ये राजस्थान में सिचुएटेड है। नाइनटीन एटी वन में इसे नेशनल पार्क डिक्लेयर किया गया था। दोस्तों क्योलाडियो नेशनल पार्क को क्योलाडियो घाना नेशनल पार्क भी कहा जाता है और ये भरतपुर बर्ड सैंक्चुरी भी हुआ करती थी कुछ समय पहले, लेकिन अब इसे नेशनल पार्क का दर्जा प्राप्त हो गया है। दोस्तों यहाँ पे दो सौ तीस बर्ड्स की स्पीशीज़ नोन है जो कि रिसाइड करती हैं इस नेशनल पार्क में, और ये काफ़ी ऑर्निथोलॉजिस्ट जो बर्ड्स की स्टडी करने दूर दूर से इस नेशनल पार्क में आते हैं कि वो अपना रिसर्च पेपर पब्लिश कर सकें स्टडी करके। दोस्तों क्योलाडियो घाना नेशनल पार्क जो है ये मैन मेड और मैन मैनेज्ड वेटलैंड भी है और ये एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है। तो आप ये देख सकते हैं कुछ पिक्चर्स इस नेशनल पार्क की। This is the wetland area of Keoladeo national park. दोस्तों फ्लोरा की बात की जाए तो यहाँ एक सेमी एरिड बायोटाइप फ्लोरा देखने को मिलेगा, जिसमें आपको सिग्निफिकेंट वेजिटेशन थिकेट फॉरेस्ट से पूरा घिरा हुआ ये नेशनल पार्क देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे प्रिंसिपल वेजिटेशन जो होता है वो ट्रॉपिकल ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट और इंटरमिक्स्ड ड्राई ग्रासलैंड्स का देखने को मिलेगा। तो आप ये देख सकते हैं क्योलाडियो नेशनल पार्क के कुछ मीडोज। फौना की बात की जाए दोस्तों तो आपको मैक्रो इन इन्वर्टिब्रेट्स में वोम्स, इंसेक्ट्स, मॉलस्क ये सारी वैरायटी देखने को मिलेगी ऑर्गेनिजम्स की, जो कि एक्वेटिक हैबिटेट में पाई जाती है। दोस्तों क्योलाडियो नेशनल पार्क जो है इसे बर्ड पैराडाइज भी कहा जाता है और यहाँ पे तीन सौ सत्तर बर्ड स्पीशीज़ रिकॉर्डेड हैं जो कि यहाँ पे रिसाइड करती हैं या माइग्रेटरी हैं। तो आप ये देख सकते हैं white painted stork, great egret, Indian sarus crane, Eurasian spoonbill, nilgai, Indian python. That's for all today. Thank you for watching this video. I hope you like this video. If you like this video, please do like, share and subscribe among your friends. Thank you for watching.